अस्सलामुअलैकुम everyone, welcome back to my channel. तो आज हम बनाएंगे dryfruits एंड खजूर के laddu. जो मार्केट में सॉफ्ट खजूरें मिलती हैं उन्हीं खजूरों का हमें इस्तेमाल करना है। इन लड्डुओं को बनाने के लिए हम सख्त वाली खजूर का इस्तेमाल नहीं करेंगे जो थोड़ी सख्त होती है, हम यही सॉफ्ट वाली खजूर का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि ये जो खजूरें हैं वो थोड़ी मीठी होती हैं और उसके बाद से इन खजूरों की वजह से लड्डुओं को बाइंड अच्छा आएगा, मतलब laddu जो है हमारे बंधेंगे, तो इसीलिए हम ये नरम वाली खजूरी का इस्तेमाल करेंगे। और फिर जो है हम उसे पीस लेंगे, खजूरों की बीज निकाल के पीस लेंगे। और फिर एक पैन में हम डालेंगे टू टेबल स्पून के करीब घी, देसी घी डालना है। घी जब गर्म हो जाए तब हम इसमें डालेंगे 100 ग्राम काजू, 100 ग्राम बादाम, 100 ग्राम अखरोट और 50 ग्राम हम इसमें डालेंगे पिस्ता। और इन dryfruits को जो है वो मैंने चॉप कर लिया है, मतलब मोटा मोटा ही चॉप किया है। जैसे एक बादाम के मैंने तीन से चार ही टुकड़े किए हैं। अगर आपको मतलब चॉप नहीं करना है, इन्हें दरदरा पीस के बनाना है, बहुत सारे लोग इसे पीस के भी बनाते हैं, दरदरा पीस कर बनाते हैं, तब उस केस में क्या करें, आप dryfruits को जो है वो कट नहीं करें, ऐसे ही फ्राई करें घी में। और फिर फ्राई करने के बाद जो है उसे ब्लेंडर में थोड़े से मोटे साइड पे, दरदरे साइड पे उसे पीस लें। और मुझे ना ये ड्राई फ्रूट के laddu में जो है जब खाओ और ये dryfruits इस तरह से थोड़े चंक्स में आते हैं तो खाने में अच्छा लगता है, थोड़ा क्रंच एलिमेंट ऐड होता है, क्रंची ये laddu बनकर तैयार होते हैं। तो मैंने इसीलिए इसे पीसा नहीं है, लेकिन अगर आपको पीसना है तो आप पीस सकते हैं, लेकिन फाइन पाउडर मत कीजिएगा। अगर पीस रहे हैं तो दरदरी साइड पे ही पीसिए उसे, क्योंकि ये जब चंक्स थोड़े बहुत खाने में आते हैं ना laddu में तो अच्छा लगता है। और इन dryfruits को ना हमें बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट के लिए हम जो है इसे रोस्ट कर लेंगे। इतना रोस्ट करना है कि ये ड्राई फ्रूट जो है ना वो थोड़े से क्रंची हो जाएं। तो बिल्कुल इनका कलर वगैरह चेंज नहीं करना है हमें, सिर्फ इतना करना है कि ये थोड़े से क्रंची हो जाएं। फिर इसे जो है हम एक बाउल में निकाल लेंगे। अब उसी पैन में दोबारा से हम ऐड करेंगे वन टेबल स्पून घी और फिर हम इसमें ऐड कर देंगे सौ ग्राम pumpkin सीड यानी कद्दू के बीज और सौ ग्राम हम इसमें मगज यानी melon seeds ऐड करेंगे। और इन्हें भी जो है हम मीडियम फ्लेम पर रोस्ट कर लेंगे, इन्हें भी ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, हल्का सा हम इसे भी रोस्ट कर लेंगे। अच्छा, यहाँ पर जो है ना आप अपने मन पसंदीदा सीड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे अलसी के बीज भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं जिसे हम फ्लैक्स सीड्स बोलते हैं, तरबूज का बीज भी डाल सकते हैं। तो बीज की quantity अगर आप वो बीज ऐड कर रहे हैं तो इन बीजों की quantity थोड़ी सी कम कर दीजिए, तो ऐसे आप quantity एडजस्ट कर लीजिए। उसके बाद से इन बीज, बीजों को भी हमें हल्का सा रोस्ट कर लेना है और इसे भी हम उसी बाउल में निकाल लेंगे जिसमें हमने ड्राई फ्रूट निकाला है।
अब उसी पैन में हम डालेंगे वन टेबल स्पून घी और घी जब गर्म हो जाएगा तब मैं इसमें ऐड करूँगी किशमिश। अच्छा, इस किशमिश को भी है ना जो वो मैंने मोटा मोटा कट कर लिया है। अगर आपको आप ड्राई फ्रूट पीस कर laddu बना रहे हैं तब आप इसे कट ना करें, आप ऐसे ही होल इसे रोस्ट कर लें और फिर ड्राई फ्रूट्स के साथ ही इसे दरदरा सा पीस लें। मैं यहाँ पर कट करके बना रही हूँ तो मैंने इसे मोटा मोटा कट कर लिया है। और इन किशमिश को भी जो है हमें बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, थोड़े से ये पफ़ी हो जाएं, बस उतने ही स्टेज तक जो है हम इसे रोस्ट करेंगे। तो इन किशमिशों को भी हम उसी में निकाल लेते हैं जिसमें हमने सीड्स और ड्राई फ्रूट्स निकाले हैं। अब दोबारा से उसी पैन में हम घी डालेंगे और अब बारी आती है खसखस को रोस्ट करने की। तो मैं यहाँ पर ली हूँ 20 ग्राम खसखस, जिसे हम poppy seeds भी बोलते हैं, और इसे भी हमें हल्का सा रोस्ट कर लेना है। फिर कुछ सेकंड्स के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे तिल। तो मैंने यहाँ पर 30 ग्राम तिल ली है और इसे भी हम साथ में ही जो है वो रोस्ट करेंगे। फिर कुछ सेकंड्स के बाद हम इसमें ऐड करेंगे ग्रेटेड ग्रेट किया हुआ dry coconut. तो सूखा नारियल जो होता है वो हम इसे घिस के ऐड करेंगे। तो ये भी 100 ग्राम ही है और फिर इसे भी हमें भून लेना है, रोस्ट कर लेना है। तो इसे हम तब तक रोस्ट करेंगे जब तक हल्की हल्की सी इसकी भूनने वाली खुशबू ना आए। जब हम खोपरा सॉरी नारियल जब हम भूनते हैं तो कितनी अच्छी खुशबू आती है एक, तो बस हमें पता चल जाता है कि भुन चुका है। तो बस उसी स्टेज तक हमें इसे भूनना है और फिर इन्हें भी हम जो है वो ये ड्राई फ्रूट्स वाले बाउल में ऐड कर देंगे। और उसी पैन में हम डालेंगे वन टेबल स्पून घी और फिर हम उसमें ऐड करेंगे मखाने। तो मैंने यहाँ पर लिए हैं पचास ग्राम मखाने। मखाने जो हैं वो हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छे हैं, न्यूट्रिएंट से भरपूर हैं और फिर जो है ये स्ट्रेस रिड्यूस करते हैं, हमारी हड्डियों के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद हैं। तो प्रोटीन है होता है इनमें, तो फिर ये मखाने जो है इसे डेली डाइट में हमें शामिल करना चाहिए। फिर इन मखानों को जो है हम अलग बाउल में निकालेंगे क्योंकि हमें इन्हें पीसना है। और अब हम लेंगे दो टेबलस्पून घी और अब हम फ्राई करेंगे गोंद को। तो गोंद हम एक साथ नहीं फ्राई करेंगे, मैंने यहाँ पर 100 ग्राम गोंद ली है। तो गोंद को जो है हमें दो बैचेस में फ्राई करना है। अगर आप एक साथ गोंद फ्राई करेंगे ना तो आपस में ये चिपक जाएंगे, खिले खिले गोंद फ्राई नहीं होंगे। तो हमें खिले खिले गोंद फ्राई करना है, तो हम इसे दो बैचेस में फ्राई करेंगे। अच्छा, गोंद जो है वो हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है और इसे जो है सर्दियों में गोंद के laddu खाया जाता है, क्योंकि जो हमारी दादी नानियाँ और अम्माएँ हैं जो वो प्रेफर करती हैं कि गोंद के laddu खाना चाहिए, क्योंकि सर्दियाँ आती हैं, मौसम चेंज होता है तो बहुत सारी बीमारियाँ भी आती हैं, लाइक कफ़ हो गया, कोल्ड हो गया, फ्लू हो गया, तो इन सब चीज़ों से जो है वो गोंद हमें प्रोटेक्ट करता है। तो इसे भी जो है हमें अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए। तो इस तरह से laddu बना लें।
गोंद जब प्रॉपर फ्राई हो जाएगा ना, तो वो जब आप उसे एक गोंद लेंगे और उंगली से इस तरह से मसलेंगे ना, तो वो पाउडर्ड फॉर्म में हो जाएगा। तब आप पता चल जाएगा कि आपका गोंद जो है वो परफेक्ट फ्राई हुआ है। तो इस स्टेज तक आपको फ्राई करना है जब तक वो पाउडर फॉर्म में ना आ जाए। जब उसके मसले आप तो इस तरह से वो पाउडर ना हो जाए उसका। अब एक बैच जो है वो फ्राई हो गया है। गोंद देखिए कितना खिले खिले फ्राई हुए हैं। अब जो है हम सेकेंड बैच भी इसी तरह से फ्राई कर लेंगे, तो आपके गोंद जो है वो खिले खिले फ्राई होंगे। अब इन गोंदों को जो है हम पीस लेंगे। तो एक चॉपर या मिक्सी के जार में आप पीस लें, तो मैं यहाँ पर चॉपर का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो इसे हमें अच्छे से पीस लेना है और फिर जो हम इसे ट्रांसफ़र कर देंगे वो ड्राई फ्रूट वाले बाउल में जिसमें हम dryfruits निकाल रहे हैं। अब उसी चॉपर में जो है हम वो मखाने भी पीस लेंगे। अच्छा, आप चाहें तो मिक्सर जार में भी पीस सकते हैं, और मैं जो ये गोंद और मखाने हैं थोड़ा सा दरदरा ही पीस रही हूँ। आप चाहें तो बिल्कुल फुल्ली पाउडर्ड इसे पीस सकते हैं। और इसे भी जो है हम वो ट्रांसफ़र कर देंगे जिसमें हम ड्राई फ्रूट रख रहे हैं वही बाउल में। और फिर उसी पैन में हम ऐड करेंगे चार टेबलस्पून घी और फिर जो है हम इसमें ये खजूरें डाल देंगे जो हमने पीस के रखी हुई हैं और इसे भून लेंगे। अच्छा, इन खजूरों को जो है हमें बहुत देर तक नहीं भूनना है, वरना जो इनका मॉइस्चर है वो सूख जाएगा। ये गीली खजूरें हम इस्तेमाल कर रहे हैं ना, तो अगर हम इसे बहुत ज़्यादा देर तक भूनेंगे तो इसका मॉइस्चर जो है वो ख़त्म हो जाएगा और हमारी laddu नहीं बन पाएंगे। तो प्लीज़ ये गलती बिल्कुल मत करिएगा, बहुत ज़्यादा देर तक उसे नहीं पकाना है। हल्का सा जब वो थोड़ा सा रोस्ट हो जाए तभी हमें गैस की फ्लेम बंद करके और तुरंत हम इसे उस बाउल में ऐड कर देंगे जिसमें हमने ड्राई फ्रूट डाला है। और साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे खुशबू के लिए वन टीस्पून इलायची पाउडर और वन टीस्पून हम इसमें डालेंगे सौंठ पाउडर। ये ऑप्शनल है, आप नहीं चाहते तो ना डालें। और गरम-गरम ही हमें इसे मिक्स करना है। आप ठंडा होने का वेट मत करिएगा, वरना आपके laddu जो है वो बंधेंगे नहीं। अगर गरम है, आप हाथों का इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं तो आप स्पून से इसे मिक्स कर लें। आप चाहें तो दो स्पून की मदद से इसे मिक्स कर लें, लेकिन इसे जो है हमें गरम-गरम ही मिक्स करना है अच्छे से। एक बार ये जो मिक्सचर है वो अच्छे से मिक्स हो जाए तब आप थोड़ा-थोड़ा पोर्शन लेकर इसे laddu का शेप देते जाएं तो ये laddu जो है वो बनते जाएंगे। मिक्सचर जो है वो थोड़ा गर्म ही होना चाहिए, ठंडा नहीं होना चाहिए। अगर आपका मिक्सचर ठंडा हो रहा है और laddu नहीं बन रहे हैं तो दोबारा से पैन में डाल के इसे थोड़ा सा गर्म कर लीजिए और फिर बनाइए, तो इंशाल्लाह आपके laddu जो है वो बहुत ही बेहतर बनकर तैयार होंगे। तो लीजिए, यहाँ पर हमारे इम्यूनिटी बूस्टर लड्डूज़ जो हैं वो तैयार हो गए हैं। और ये गोंद, ड्राई फ्रूट और खजूर के जो laddu हैं वो बहुत ही यमी लगते हैं और बहुत ही हेल्दी हैं, क्योंकि हमने इसमें शुगर का इस्तेमाल नहीं किया है। मिठास के लिए हम इसमें जो है वो, अ, खजूरें ऐड की हैं हमने, तो ये बहुत ही हेल्दी laddu बनते हैं। और dryfruits तो हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं। इनमें प्रोटीन होता है, कैल्शियम होता है और बहुत सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छे हैं। अगर आपको कमर दर्द है, जोड़ों का दर्द है, तो आप इन लड्डुओं को जो है वो सर्दी में ज़रूर से इस्तेमाल कीजिए।
और बच्चों की भी डाइट में इन लड्डुओं को शामिल करें, क्योंकि हमने इसमें अखरोट का इस्तेमाल किया है और बाकी ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल किया है। अखरोट तो ब्रेन बूस्टर है, इंशाल्लाह उनका दिमाग इससे तेज़ होगा। और इन सर्दियों में जो है वो बच्चों को इम्यूनिटी बूस्टर की ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि सर्दियों में जो है वो बच्चों की तबीयत बहुत ख़राब होती है। तो ये जो गोंद हमने इसमें इस्तेमाल किया है, वो जो गोंद है वो प्रोटेक्ट करेगा बच्चों को हर बीमारियों से। और प्रेगनेंसी में अगर आप इसे यूज़ कर रहे हैं तो एक बार डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कर लें, लेकिन आफ्टर प्रेगनेंसी तो आपको इसे अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करना है। आप न्यू मदर हैं, लैक्टेटिंग मदर हैं, तो ये laddu आपके लिए बहुत ही बेनिफिट होने वाले हैं। तो इन लड्डुओं का इस्तेमाल ज़रूर से करें और सर्दियों में जो है इसे बनाकर रख लें एयर टाइट कंटेनर में और इन्जॉय करें। उम्मीद करती हूँ कि इम्यूनिटी बूस्टर laddu की रेसिपी आप लोगों को पसंद आएगी। रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।